Hello everyone and once again welcome to digital marketing course by WsCube Tech. Myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक बहुत ही Important कॉन्सेप्ट की बात करने वाले हैं जिसको हम लोग बोलते हैं CTR। अब CTR सभी टाइप ऑफ एड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा Important है, चाहे वो हम गूगल एड्स में सर्च ऐड की बात करें, चाहे हम वो डिस्प्ले ऐड की बात करें, ठीक है, चाहे वो ऐप इंस्टॉल एड्स की बात करें, किसी भी टाइप ऑफ ऐड की हम बात करें, जब कभी भी हम बात करेंगे CTR की तो एक बहुत ही Important कॉन्सेप्ट है जिसे हमें भूलना नहीं। तो क्या है ये CTR, कितना होना चाहिए CTR, किस तरीके से हम इसको मेजर करते हैं, क्या ये हमको इंफॉर्मेशन देता है, किस तरीके से हम इसको इंप्रूव कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। ये बहुत ही Important कॉन्सेप्ट है CTR। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले इसकी जो मैथमेटिकल जो एक्सप्रेशन है उसको समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये एक फॉर्मूला है, ठीक है। और CTR का जो फुल फॉर्म होता है उसको मैं बताता हूँ। CTR का जो फुल फॉर्म है वो यहाँ पर लिखा हुआ है Click through rate. CTR का जो फुल फॉर्म होता है Click Through Rate. और एक बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जहां पर भी शब्द रेट आपको दिखे आप समझ जाओ कि वहां पर जो बात हो रही है वो परसेंटेज में हो रही है। तो CTR का जो फॉर्मूला है वो clicks divided by impression into hundred percentage होता है, ठीक है। क्लिक्स क्या होते हैं? क्लिक्स ये होते हैं कि जैसे आ, किसी ने क्वेरी करी, किसी ने क्वेरी करी गूगल में जाकर Digital Marketing कोर्स, ये क्वेरी करी किसी ने गूगल में जाके Digital Marketing कोर्स। इस क्वेरी के बाद जो Digital Marketing कोर्स है उसके बाद उसे सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में, यहाँ पर SERPs में सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में बड़े सारे रिजल्ट्स दिखाई देंगे और वो रिजल्ट्स पेड प्लस ऑर्गेनिक दोनों ही होंगे, ठीक है। अब आपको लैंग्वेजेस समझ में आ रही होंगी कि पेड का मतलब क्या होता है। पेड का मतलब ये होता है कि यहाँ पर जो टॉप में आपको रिजल्ट्स दिखेंगे, जहां पर छोटा सा ऐड लिखा होगा, उसके बाद यहाँ बॉटम में दिखेंगे आपको रिजल्ट्स, यहाँ भी छोटा सा ऐड लिखा होता है। और ये जो बीच में रिजल्ट्स हमको दिखते हैं इनको हम लोग ऑर्गेनिक रिजल्ट्स बोलते हैं, क्योंकि इनके लिए हम किसी भी तरीके का कोई पैसा नहीं खर्च कर रहे हैं, ठीक है। इनके लिए हम किसी भी तरीके का कोई पैसा नहीं खर्च कर रहे हैं, इसलिए हम इनको ऑर्गेनिक रिजल्ट्स बोलते हैं। ये प्योरली हमारे SEO एफर्ट्स के ऊपर बेस्ड होते हैं, यानी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर बेस्ड होते हैं। जितना अच्छा हमारा सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन होगा उतने चांसेस ज्यादा हैं कि यहाँ पर हमारा ऐड दिखाई देगा। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर अपने पेड रिजल्ट्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर यूजर ने क्वेरी करी, इसको ध्यान से समझना है हम लोग को, इसको हम लोग क्वेरी बोलते हैं, ठीक है, क्वेरी बोलते हैं क्योंकि यूजर की कुछ प्रॉब्लम होता है वो उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेरी करता है तो उसे हम क्वेरी बोलते हैं। और यहाँ पर जब हम बिडिंग करने जाते हैं और हम कुछ कीवर्ड्स के ऊपर अपना ऐड दिखाना चाहते हैं तो हम उनको कीवर्ड्स बोलते हैं। देखो, एक ही चीज दो अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग नाम से जानी जाती है।
मुझे कोई प्रॉब्लम है, मैं गूगल पे गया, मैंने सर्च किया what is digital marketing. ये क्या है, ये जो जो सर्च कर रहा है, जो सर्चर है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक क्वेरी है, क्योंकि उसको प्रॉब्लम है, वो क्वेरी कर रहा है वहां पर। बट अगर इसी चीज को what is digital marketing को हम अपने आ, जो है एड अकाउंट में एड ग्रुप के अंदर रख लें, एड ग्रुप वाला कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझा है, अगर हम लोग अपने एड ग्रुप के अंदर इसको रख लें तो क्या होगा, वही जो क्वेरी है वो कीवर्ड बन जाएगी। एडवर्टाइजर के लिए वही चीज कीवर्ड कहलाती है और जो सर्चर होता है उसके लिए वही चीज क्वेरी कहलाती है। यही केवल डिफरेंस है और कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस है नहीं, ठीक है। तो यहां पर हम लोग देखते हैं, तो यूजर ने कोई क्वेरी करी, जो क्वेरी थी वो थी Digital Marketing कोर्स, इस टाइप का उसको सर्च इंजन रिजल्ट पेज दिखाई देता है और जैसे ही उसे यहाँ ऐड दिखाई देता है, इस बात को हम लोग समझते हैं, जैसे ही उसे ऐड दिखाई देता है, इट इज सेड दैट एक इंप्रेशन हुआ है, इंप्रेशन इज इक्वल टू वन, एक इंप्रेशन हुआ, ठीक है। ये ये मैं था, मैंने क्वेरी करी। अब कोई दूसरा पर्सन आता है, वो भी क्वेरी करता है Digital Marketing कोर्स, फिर से उसे हमारा ऐड दिखता है, तो फिर से यहाँ इंप्रेशन का काउंट हो गया कितना, टू। अभी तक किसी ने क्लिक नहीं किया है, केवल ऐड दिख रहा है। तीसरा पर्सन आता है, वो भी सेम क्वेरी करता है, हमारा ऐड फिर से दिखता है, इंप्रेशन हो जाते हैं थ्री। इसी तरीके से इंप्रेशन हो जाते हैं दस। मान के चलते हैं इंप्रेशंस कितने हो गए, टेन इंप्रेशंस हो गए। अब इनमें से दस इंप्रेशंस में से चांसेस हैं कि जब बार बार हमारा ऐड दिख रहा है तो कुछ लोग क्लिक भी करें, दस लोगों के दस इंप्रेशंस हुए और इनमें से जो क्लिक्स आए हमारे, जिन लोगों ने क्लिक किया वो थे दो लोग, ठीक है। तो यहां पर हमें समझ में आना चाहिए कि आखिर इंप्रेशंस क्या होते हैं और क्लिक्स क्या होते हैं। आपका ऐड का दिखना, केवल आपका ऐड दिखा, ठीक है, दैट इज बेसिकली इंप्रेशन. और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखो यहीं से सारी चीज की शुरुआत होती है। मतलब हम गूगल एड्स रन करते हैं, अगर हमारा ऐड दिखे ही ना तो क्या होगा, तो तो क्लिक आने के चांसेस खत्म हो गए ना, ऐड दिख ही नहीं रहा है। ऐड दिखेगा तो क्लिक्स आएंगे ना, अब आए या नहीं आए वो एक अलग बात है, क्लिक्स आएंगे तो यूजर हमारी वेबसाइट के ऊपर जाएगा और वहां कुछ जो है एक्शन लेगा, ठीक है, जो कन्वर्जन वगैरह के कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़े तो वहां कुछ कन्वर्जन करेगा। बट एक्चुअली शुरुआत कहां से होती है, शुरुआत होती है इंप्रेशन से। अगर इंप्रेशन ही नहीं आएंगे तो क्लिक्स ही नहीं आएंगे, और क्लिक्स नहीं आएंगे तो कन्वर्जन कहां से होंगे। तो हमें इंप्रेशंस के ऊपर भी ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग केवल क्लिक्स के ऊपर ध्यान रखते हैं, इंप्रेशंस के ऊपर ध्यान नहीं रखते हैं, बट हमें इंप्रेशंस के ऊपर भी ध्यान रखना है। तो क्लिक्स और इंप्रेशंस को कंबाइंड करके जो मैट्रिक बनती है वो होती है हमारी CTR, और ये बहुत ही पावरफुल मैट्रिक। तो इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला है clicks divided by impression into hundred. तो ये वाला जो मैंने एग्जाम्पल लिया है जहां पर मैं कह रहा हूं आपसे कि जो हमारे इंप्रेशंस हुए हैं उनका काउंट टेन है, जो क्लिक्स आए उसका काउंट टू है, और इसको हम लोग कर देते हैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो हमारा जो CTR है वो निकल के आया कितना, ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट हमें CTR मिल रहा है। अब ये सवाल आता है क्या ये CTR अच्छा है?
क्या ये CTR खराब है, कितना होना चाहिए CTR? बट यहाँ पर हम एग्जाम्पल क्या ले रहे हैं, हम एग्जाम्पल ले रहे हैं सर्च एड का। अब एक बात बहुत ध्यान से समझनी है आप लोगों को, ठीक है, बहुत ही Important कॉन्सेप्ट है, वो ये है कि कंपैरिजन करते हैं थोड़ा सा सर्च एड का और डिस्प्ले एड का। सर्च एड का और डिस्प्ले एड का हम लोग एक बार थोड़ा सा कंपैरिजन करते हैं। कंपैरिजन इस टाइप का है कि एक वेबसाइट के ऊपर बड़े सारे बैनर एड्स हमको दिखते हैं, ठीक है। मैं किसी वेबसाइट के ऊपर गया, ये वेबसाइट है Digital Marketing से रिलेटेड, कुछ भी इंफॉर्मेशन लेने या कुछ भी ब्लॉग पढ़ने, ठीक है। मैं Digital Marketing की वेबसाइट पे गया, मैं इसको पढ़ रहा हूँ, ठीक है, इस वेबसाइट को मैं पढ़ रहा हूँ, रीड कर रहा हूँ। यहाँ पर मुझे साइड में कुछ एड्स भी दिख रहे हैं, यहाँ पर भी मुझे एड्स दिख रहे हैं। क्या चांसेस हैं, आपको क्या लगते हैं ये एड्स दिख रहे हैं यानी कि इंप्रेशन तो हो रहा है, इंप्रेशन हो रहा है, एग्री सब लोग कि ये इंप्रेशन हो रहा है, ठीक है, तो ये इंप्रेशन हो रहा है, बट यहाँ पर ऐड के इंप्रेशन हो रहे हैं। क्या चांसेस हैं कि मैं इंप्रेशन के बाद इसके ऊपर क्लिक करूंगा? जरा ध्यान से समझना, क्या चांसेस हैं कि मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा? बड़े कम चांसेस हैं। रीजन बताऊं अगर तो रीजन ये है कि यहां पर मैं इस वेबसाइट की इंफॉर्मेशन लेने गया था, यहां पर मैं इस वेबसाइट के ऊपर पढ़ने गया था, ठीक है, ना कि मैं ऐड देखने गया था। मैं ऐड देखने नहीं गया था, मैं कुछ ऐड से रिलेटेड नहीं सर्च कर रहा था। अब यहां पर मैं Digital Marketing के बारे में पढ़ रहा हूं तो ये मुझे Digital Marketing के सॉफ्टवेयर के बारे में बता रहा है, ये मुझे Digital Marketing के सॉफ्टवेयर के बारे में बता रहा है। इन दैट केस, या ये जो ऐड है यहाँ पर वो Digital Marketing के सॉफ्टवेयर का है, तो क्या चांसेस है, आपको क्या लगता है कि मैं जाके यहाँ पर क्लिक करूंगा? बड़े कम चांसेस हैं। हो भी सकता है कि मैं क्लिक करूं, क्योंकि मेरा जो मेन मोटिव है उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में वो ये है कि इस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना, या ये जो यहाँ पर इंफॉर्मेशन दोस्तों दी हुई है इस इंफॉर्मेशन को पढ़ना, ना कि ये वाले एड्स के ऊपर क्लिक करना। अब इस बात को समझो, अगर जो मैंने सिचुएशंस बनाई अपनी, ऐसे ही सौ लोग आए थे, सौ लोग। अब जो मैं जिस तरीके से सोच रहा हूँ ऐसे बाकी के सौ लोग भी सोच रहे होंगे, उनको तो ये इन्फॉर्मेशन पढ़नी थी, उनको कोई इस चीज से मतलब थोड़ी ना था कि इसके ऊपर क्लिक करना है या नहीं करना है, उनको तो केवल इन्फॉर्मेशन जो है उसको कलेक्ट करना था। फिर उन्हों उनमें से मान लेते हैं दो लोगों ने क्लिक किया, कितने लोगों ने? दो लोगों ने क्लिक किया। तो दोस्तों कितना यहाँ पर CTR बन जाएगा, बहुत ध्यान से हम लोगों को समझना है। Two divided by hundred multiplied by hundred, ये जो हमारे पास CTR निकल के आएगा, ये CTR का परसेंटेज कितना है? दो परसेंट CTR। किस केस में? डिस्प्ले एड में, ठीक है, डिस्प्ले एड में या बैनर एड में जो हमारा CTR निकल के आता है वो दो परसेंट निकल के आता है। अब चलते हैं सर्च एड। सर्च एड पे मैं गया और मैंने यहाँ टाइप किया Digital Marketing course. Search ad में तो हम टाइप करते हैं ना, यहां तो टाइप करेंगे नहीं। यहां पर मेरे सामने सर्च इंजन रिजल्ट पेज आते हैं और यहां पर कुछ मेरे पास पेड एड्स दिखाई देते हैं। कितने चांसेस हैं दोस्तों कि मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा? बहुत ध्यान से समझना है, कितने चांसेस हैं। ये जो चांस बने थे इससे यहां पर हाइयर चांसेस है कि मैं क्लिक करूंगा या लोअर चांसेस है या बराबर है। तो अगर जरा सा भी आप सोचेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यहां पर मेरे क्लिक करने के चांसेस काफी ज्यादा है।
The reason the reason is कि मैं यहां सर्च कर रहा हूं, मुझे Digital Marketing कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो जो चीज मैं सर्च कर रहा हूं अगर उसी से रिलेटेड मेरे पास यहां पर रिजल्ट दिखाई देगा तो क्या मैं उसके ऊपर क्लिक नहीं करूंगा? बिल्कुल मैं जाऊंगा और उसके ऊपर क्लिक करूंगा। मैंने यहाँ सर्च किया Digital Marketing कोर्स, मुझे उसी से रिलेटेड रिजल्ट्स यहाँ दिखाई दिए तो मैं फट से यहाँ पर जाकर क्लिक कर दूंगा। तो अब देखो समझो, रिजल्ट दिखाई देना क्या हुआ, इंप्रेशंस 100 हुए। क्या चांसेस है कि मैं क्लिक करूंगा? 10 लोग क्लिक कर सकते हैं यहां पर, मान के चलते हैं। वहां पर हमने क्या माना था, 2, तो यहां पर उससे थोड़ा सा ज्यादा मानते हैं 10 लोग। तो ये क्या होगा कि 10 ओवर 100 इंटू 100, अगर 10 लोगों ने मेरे ऊपर क्लिक किया मेरे ऐड के ऊपर, तो यहां पर 10% का CTR निकल के आया। तो अब CTR जो हम लोगों ने समझा, ये केवल एक छोटा सा फॉर्मूला नहीं है कि CTR क्या होता है। CTR क्या होता है उसके साथ साथ हमें यह भी समझ में आना चाहिए कि डिस्प्ले ऐड का जो CTR है वो हमेशा बड़ा ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि ये बड़ी ऑब्वियस सी चीज है कि डिस्प्ले ऐड का जो CTR है वो थोड़ा सा कम होता है और जो सर्च ऐड का CTR है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है। तो ये बात भी क्लियर हो गई भाई कि डिस्प्ले ऐड का CTR हम कम मान के चलेंगे, लेकिन कितना मानेंगे, कितना होना चाहिए CTR? कोई हमसे पूछे कि सर हमने ऐड रन करना शुरू किया है, हम ऐड रन कर रहे हैं, हमारा कुछ CTR आ रहा है, हमें समझ में नहीं आ रहा है, हमारे पास लिखा हुआ है 3% CTR, तो मैं क्या करूं, इसको अच्छा CTR मानूं या इसको बुरा CTR मानूं या क्या मानूं मैं इसको? तो देखो अगर आप यहां पर देखो जैसे सर्च ऐड है तो आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि जो CTR है अगर वो ज्यादा है तो बड़ी अच्छी बात है, ठीक है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि यहां पर क्या कह रहा है, इंप्रेशन। तो जैसे अगर 100 इंप्रेशंस हैं और 10 क्लिक्स आते हैं तो जो CTR है वो 10% बनता है। वहीं पर अगर 100, अ, जो है, अ, इंप्रेशंस हुए और 12 क्लिक्स आते हैं तो हमारा 12% CTR मिल बनता है। तो ये एक अच्छी चीज है, यहाँ पर जो CTR में इंप्रूवमेंट हुआ, इसका मतलब जितना ज्यादा CTR होगा उतना अच्छा है। ये, ये जनरल भाषा में हमें समझ में आता है, या जो हम लोगों ने सीखा उससे समझ में आता है, बट हमें इसमें भी थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत है। जैसे मान के चलते हैं, देखो यहां पर हम एक केस मानते हैं कि हमारा कोई कॉम्पिटिटर है, वो बार-बार कोई कीवर्ड जो है उनको सर्च कर रहा है, कीवर्ड्स को सर्च कर रहा है और हमारा ऐड जो है उसको दिख रहा है। वो कीवर्ड यहाँ टाइप करता है, क्वेरी करता है, हमारा ऐड दिखता है, वो हमारा कॉम्पिटिटर है, तो वो क्या चाहेगा कि इनके पैसे खत्म कर दो। तो वो जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेगा, जैसे ही वो यहाँ पर क्लिक करेगा हमारा कुछ अमाउंट डिडक्ट हो जाएगा। तो पता चला क्योंकि वो उसी लिए कर रहा है, तो एक इंप्रेशंस हुए, एक क्लिक आया, 10 इंप्रेशंस हुए, ठीक है, 10 इंप्रेशंस धीरे धीरे हुए, आ, कुछ और लोगों ने भी इंप्रेशंस करवाए, उन लोगों ने क्लिक नहीं किया, बट हमारा कॉम्पिटिटर का तो यही काम है। तो 10 इंप्रेशंस हुए और उसमें 5 पे क्लिक्स आ गया, तो हमारा CTR कितना हो गया, five upon ten into hundred is equal to fifty percent, fifty percent CTR हमारा हो गया। तो आपको खुश होने की जरूरत नहीं कि अच्छा 50% CTR हो गया हमारा, 10 इंप्रेशंस हुए और उनमें से 5 इंप्रेशंस के ऊपर क्लिक आ गया, 50% हमारा CTR है, हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। नहीं, अगर आपको लग रहा है, इस बात को थोड़ा समझो कि CTR जो है बड़ा ज्यादा जा रहा है, ठीक है, CTR इतना हाई कैसे हो सकता है? इन दैट केस थोड़ा सा हमें समझने की जरूरत है कि गड़बड़ी है तो कहाँ पे। हो सकता है क्लिक फ्रॉड हो रहा हो, इसको हम लोग क्लिक फ्रॉड बोलते हैं, जब कोई कॉम्पिटिटर आता है और वो आपके कीवर्ड्स को टाइप कर करके आपके बजट को एग्जॉस्ट करने की कोशिश करता है, then that is basically called as click fraud. तो क्लिक फ्रॉड तो नहीं हो रहा है, ठीक है, क्लिक फ्रॉड तो नहीं हो रहा है। तो अगर इस टाइप से अगर आपको कोई अनइवन या बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो है CTR देखने को मिल रहा है, तो हम मान के चलते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ी जरूर है। अभी भी हमारा एक वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है कि आखिर एक आइडियल CTR कितना होना चाहिए। हमें समझ में आ गया कि भाई CTR का फॉर्मूला कैसे क्या होता है, और बल्कि आपको ये फॉर्मूला कैलकुलेट नहीं करना है। गूगल एड्स में जब हम लोग देखेंगे अभी तो वहां पर CTR आपको दिखाई देगा, आराम से दिखाई देगा आपको CTR, ठीक है। आप देखोगे कि हमारे इस एड सेट के अंदर जो कीवर्ड्स हैं उनका CTR कितना है, ठीक है, उन कीवर्ड्स के ऊपर कितने इंप्रेशंस आए, कितने क्लिक्स आए, तो उसका CTR कितना है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी, बट कॉन्सेप्ट समझना हमें जरूरी है। वहां पर तो ऑटोमेटिकली आपको दिखाई देगा, ठीक है, बट दिखाई देगा और उसके आगे परसेंटेज लिखा होगा तो आपको ये समझना पड़ेगा कि हम सही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो जो हमारा बड़ा क्वेश्चन है वो ये है कि हमें ये तो समझ में आ गया कि सर्च एड का जो CTR है वो थोड़ा सा हाई एंड पे होता है डिस्प्ले एड। तो डिस्प्ले एड में हमें उतना अच्छा CTR नहीं मिलता है जितना सर्च एड में मिलता है। और जो रीजन है वो ये है कि सर्च एड में जब यूजर सर्च करता है तो उसकी जो क्लिक करने की इंटेंट होती है, ठीक है, या वो जो क्लिक करना चाहता है वो वो ज्यादा होती है, ठीक है, वहां पर वो क्लिक करेगा, ठीक है, बट डिस्प्ले में चांसेस है कि वो क्लिक ना करें। फिर भी जो क्वेश्चन है वो ये है कि अच्छा CTR कितना होता है। तो दोस्तों ये डिपेंड करता है टाइप ऑफ एड पे, हम लोगों ने देखा सर्च एड में अलग होता है, डिस्प्ले में अलग होता है, और टाइप ऑफ इंडस्ट्री पे भी डिपेंड करता है। तो ओवर द टाइम बड़ी सारी रिसर्चेज हुई कि एक अच्छा CTR कितना माना जाएगा। उसके हिसाब से यहां पर अगर आप देखो तो हम लोगों ने पहले तो हम लोग कुछ और बेनिफिट्स देख लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर जो आपको ग्राफ दिख रहा है वो यहाँ पर है कि अच्छा CTR कितना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों अलग-अलग जो है इंडस्ट्रीज है, मैं कोई दो तीन इंडस्ट्रीज उठाता हूँ यहाँ से। जैसे ये कंज्यूमर सर्विसेज की इंडस्ट्री है, ये वाली जो आप देख रहे हो ऑरेंज कलर की, ये कंज्यूमर सर्विसेज वाली इंडस्ट्री है। इस इंडस्ट्री में सर्च का जो एवरेज CTR जा रहा है इंडस्ट्री का अच्छा, वो चार थ्री पॉइंट फोर है, बट हम इसको थोड़ा सा और इंप्रूव कर देते हैं। ये चार परसेंट तक या पांच परसेंट तक अगर आपको CTR मिल रहा है देन इट्स गुड. पांच परसेंट के मतलब चार परसेंट के या तीन परसेंट के अगर आपको नीचे CTR मिल रहा है तो आपको सोचने की जरूरत है, बहुत गड़बड़ काम चल रहा है, वो अच्छा CTR नहीं, ठीक है। सर्च एड का CTR अगर आपका थ्री परसेंट के नीचे जा रहा है, इसका मतलब आपकी कुछ गड़बड़ी है। आपके इंप्रेशंस तो हो रहे हैं बट लोग उसके ऊपर क्लिक नहीं कर रहे हैं। आपको इंप्रेशंस तो बहुत मिल रहे हैं बट लोग क्लिक नहीं कर रहे हैं। अभी इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। इसी तरीके से मैं दूसरी एक इंडस्ट्री पकड़ता हूं जो यहाँ पर टेक्नोलॉजी है।
टेक्नोलॉजी। तो टेक्नोलॉजी के केस में अगर आप देखो तो यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है ये है, ठीक है। इसका बोल रहे हैं ये कि ढाई परसेंट का जो CTR है सर्च में वो लगभग ढाई परसेंट का है। और यहीं पर जो नीचे वाला ये जो आपको ग्राफ दिख रहा है ना, ये जो नीचे है ये जीरो एक्सिस है यहाँ पर हमारी, और इसके ऊपर जो है हम सर्च एड्स की बात कर रहे हैं और इसके नीचे जो है हम डिस्प्ले एड्स की बात कर रहे हैं। तो डिस्प्ले एड में आप देखो तो डिस्प्ले एड के बारे में कहा जाता है कि लगभग अगर आपको एक परसेंट के आसपास CTR मिल रहा है देन दैट्स गुड, ठीक है। तो आप देखो सर्च एड में CTR कितना, फोर परसेंट के आसपास, डिस्प्ले में कितना, वन परसेंट के आसपास। तो ये हमें समझना होगा, ठीक है, कि जो CTRs हैं वो डिपेंड करते हैं इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री, और उसी के साथ CTR डिपेंड करते हैं कि टाइप ऑफ एड क्या है, ठीक है। और कुछ हम इंपॉर्टेंट चीज की बात करते हैं CTR के बारे में। CTR tells us about the ad relevancy, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे समझते हैं, यहां पर हमारा एड के इंप्रेशंस हुए, समझो इस बात को, हमारे एड के इंप्रेशंस हुए, लोगों को हमारा एड दिखा। इंप्रेशन का मतलब क्या हुआ, यहाँ हमारा एड लोगों को शो किया, सौ लोगों को एड शो किया, बट लोगों ने इसके ऊपर क्लिक नहीं किया, लोगों ने क्लिक नहीं, लोगों को एड दिखा तो हमने एड तो सही लगाया है, ये बात तो कंफर्म हो गई। अगर लोगों को एड दिख रहा है, लोग टाइप कर रहे हैं, हमारा एड दिख रहा है, तो प्रॉब्लम कहाँ है? बिडिंग विडिंग ये जो सारी चीजें होती है, जो भी आगे, हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे, ये सब कुछ सही है, इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमारे एड के इंप्रेशंस हो गए, बट लोगों ने क्लिक नहीं किया। अब क्यों नहीं क्लिक कर रहे हैं? क्योंकि वहां पर आप देख रहे हो आपका एड दिखा, इनका एड दिखा, इनका एड दिखा और इनका एड दिखा। यूजर ने क्वेरी टाइप करी, चार लोगों का यूजर को एड दिखता है, वो चारों का एड देखता है, बट वो क्लिक कर देता है थ्री नंबर वाले को, आप टू नंबर वाले हो, आपको क्लिक नहीं कर रहा है, आपके एड को क्लिक नहीं कर रहा है, थ्री नंबर वाले के एड को क्लिक कर दिया। क्यों? क्योंकि यहां जो चीज लिखी हुई है, जो ये एड कॉपी बनी हुई है, इसका कंटेंट इंप्रेसिव है, इसका कंटेंट इंप्रेसिव हो, उस कंटेंट को पढ़ के वो इंप्रेस होके जो है क्लिक करता है। तो अगर हमारा CTR डाउन है, ठीक है, अगर हमारा CTR डाउन है और हमें अच्छे इंप्रेशंस मिल रहे हैं, मतलब CTR डाउन होने का मतलब यही हुआ कि अच्छे इंप्रेशंस मिल रहे हैं बट क्लिक्स नहीं आ रहे, तो गड़बड़ी कहाँ है? पकड़ो, गड़बड़ी कहाँ है? गड़बड़ी है आपकी एड कॉपी में, गड़बड़ी आपकी बिडिंग में नहीं है, गड़बड़ी आपकी कीवर्ड्स में नहीं है, ठीक है। गड़बड़ी कहाँ है? गड़बड़ी है आपकी एड कॉपी में। आपको अपनी एड कॉपी ठीक करने की जरूरत है, ना कि बिडिंग वगैरह या दूसरी चीजें देखने चले जाए, क्योंकि इंप्रेशंस तो हो रहे हैं, इंप्रेशंस हो रहे हैं तो सब कुछ ठीक है, इंप्रेशंस हो रहे हैं बट केवल और केवल लोग क्लिक नहीं कर रहे हैं, तो एड कॉपी पे हमें ध्यान देने की जरूरत है अगर हमारा CTR डाउन है तो। तो ये बातें हमें समझ में आनी चाहिए। उसके बाद CTR is varying for search ads as well as display ad, there is no ideal universal CTR। हम नहीं कह सकते कि यूनिवर्सल CTR एक ऐसा CTR जो सर्च के लिए भी कॉमन है और डिस्प्ले के लिए भी कॉमन है, ऐसा नहीं होता है। CTR is dependent on industry and type of ad, जिसके बारे में हम लोगों ने यहाँ पर बात करी कि हमारे टाइप ऑफ एड क्या है और हमारी जो इंडस्ट्री है उसके वो क्या है, उसके बेसिस पे CTR डिपेंड करता है। जैसे अगर हम लोग देखें यहाँ पर लीगल सर्विसेज की बात हो रही है, ये वाला लीगल वाला, तो इसका CTR जो है एवरेज CTR काफ़ी कम आ रहा है, ठीक है, बहुत कम आ रहा है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा लोग जो है वो क्लिक्स नहीं करते होंगे, ठीक है, इस टाइप से। और अगर हम देखें तो इसका जो डिस्प्ले का है उसका भी देखो CTR लगभग हाफ, हाफ परसेंट के अराउंड है। तो दोस्तों अभी आपको समझ में आ गया होगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मतलब हमने समझा कि गूगल सर्च एड्स क्या होते हैं, दिखते किस तरीके से हैं, ठीक है, और गूगल सर्च एड्स में इंप्रेशंस, क्लिक्स क्या होते हैं, बट इन्हीं के रेशियो से एक बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक बनती है जो हमारी CTR है, जिसको बहुत सारे लोग टाइम टू टाइम इग्नोर कर देते हैं और नहीं समझते हैं ये कितनी इंपॉर्टेंट है। तो जब कभी भी हम सर्च या डिस्प्ले ऐड रन करेंगे, हम इसको नहीं भूल सकते कि CTR को हमें देखना है और CTR कितना है और इसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.